कि अब दोस्तों चलिए आज मैं बनाने जा रहा है हूं शंगल को फ्राइब की है बहुत ही सिंपल तरीके से इसके लिए लिए हैं मैंने कड़ाई में ते जील जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें डालते रहे हूं जीरा जीरा अच्छे से त्रणक जाएगा तो मैं इसमें एड़ कर दे रहे हूं हूराई पिर मैं इसमें एड़ कर दूंगी कटा हुआ प्यायच और गच्छा में चे देखिए इस तरीके से यह पस मैं बहुत ही सिंपल तरीके से चाहर को फ्राइब कर रहे हूं बीना अलो अलो को उप्यों किये इस इस तरीके से इसको अच्छे से फ्राइब कोने देंगी इस तरीके से चमस लाते हुए मैं इसको अच्छे से फ्राइब कर लोंगे चाहल फ्राइब करने के लिए चाहल जितना अच्छे से खिले खिले रहेंगा उतना ही अच्छे से फ्राइब होता है इस तरीके से जब अच्छे से इस तरीके से फ्राइब हो जाएगा तो मैं इसमें एट कर दूंगी सदंस और नमाक हल्दी पाउडर पर इसमें एक बार अच्छे से चमस लादेंगे इस तरीके से फिर मैं इसमें बचे हुए चाहल है जो मेरे पास उसके मैं एट करूंगी चाहल को हाथ की मदश्या चमस के अच्छे से तोले नहीं इस तरीके से कि चीड़ा या फिर बड़ा बड़ा साइज मिना रहे हैं इस तरीके से में सारे चंगल को एट करके अब चमस के मदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से बार बार शमर शलाते हुए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और जीतना चाहदा हो सके इसको अच्छे से जिए ज्यादा चमल अच्छे से भूं जाता है या फ्राई होता है फ्लेम को मेडियम डग करके उतना ही रिस्पी आता है कुरकुरी लगता है अच्छे से और अच्छे से देर तक ही इसको इस तरीके से चमस दाते हुए फ्राइब कर लेंगे डेके खलदी के कॉन्टेटी को भी थोड़ सा तलना है जैसे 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 चम्मस लाते जाते हैं वैसे इसका अच्छे से आजाता है फिर मैंदे चम्मस क्टावा हो और दरीजा और चम्मस के अच्छे से लिए कि देश्चे इस तरीके से आप भी बहुत ही कम समय में चांगल को प्राइ कर सकते हैं प्लिस लाइक से और सब्सक्राइब करें न भूलें देखें कितनी अच्छे से चांगल प्राइब हो गया है अधने जडिए आपने दिटाए लूगर दोग जड़ाई लूगर भी भी नगर भी लूगर बादा बादाए यदिन की लुटा भी आपने आपने वी तेड़ा हैं